जी हाँ नमस्कार दोस्तों, आज हम आप सबके लिए एक और नया टॉपिक लेकर के आए हैं, जैसा कि आप जानते हैं। और अगर हमारा चैनल आपको अच्छा लगता है, हमारे सुझाव आपको अच्छे लगते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें दोस्तों। जी हाँ चलिए आज हम आपको एक और नए टॉपिक की तरफ लेकर के चलते हैं। आपके लिए बेहतरीन टॉपिक गुड़। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, हम आज आपको बताने जा रहे हैं गुड़ के बारे में। यह हर घर में, यानी कि हम इंडिया में रहते हैं और आप सब जानते हैं कि हमारे यहाँ बहुत आसानी से मिल जाता है गुड़, और इसके कितने लाभ होते हैं। बस इसके खाने की कुछ शैली आपको समझना होगा, कब खाना है, कैसे खाना है, कितनी मात्रा में खाना है, फिर आपको ये बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है गुड़। हम आपको बताते हैं कैसे यूज करना है। गुड़ खाने के लाभ। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं गुड़ खाने के लाभ। आइए पहला हम बताते हैं क्या फ़ायदा होता है गुड़ का। सर्दी होने पर, जी हाँ, अगर आपको सर्दी लग गई हो तो सर्दी के दिनों में गुड़ का उपयोग आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा दोस्तों। यह सर्दी जुकाम ख़ास तौर पर कफ से आपको राहत देने में मददगार होता है। इसके लिए दूध या छाछ में गुड़ का प्रयोग किया जा सकता है। और हाँ, आप इसका काढ़ा बनाकर भी पी सकते हैं। काढ़ा अगर आप तुलसी पत्ते के साथ बना लेते हैं इसका, तो ये समझिए सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है। इसकी ताकत दुगनी बढ़ जाती है दोस्तों, और आपको बहुत ही लाभकारी, यानी आपके लिए बहुत ही लाभकारी होता है। पेट की समस्या में, जी हाँ दोस्तों, गुड़ खाने से पेट की कई सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाती हैं। यह पेट में बने गैस, पाचन क्रिया से जुड़ी अन्य समस्याओं को दूर करने में सक्षम है। खाना खाने के बाद गुड़ खाने से खाना आसानी से हजम हो जाता है दोस्तों। इसीलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि अगर हम खाना खाते हैं तो थोड़ा सा उसके बाद कुछ मीठा खाया जाता है, लेकिन अगर गुड़ हो तो उससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें पाचन के लिए बहुत सारी औषधियाँ ऑलरेडी मिक्स होती हैं दोस्तों। गुड़ आपकी स्किन को बहुत ही healthy बनाता है दोस्तों। कैसे, वो हम आपको बताते हैं। गुड़ में एक खास गुण होता है कि वो आपके ब्लड को प्यूरिफाइड करता है, यानी कि साफ बनाता है, ब्लड में जमे हुए कचड़े को साफ करता है। और अगर आपका ब्लड साफ होगा तो उसका बॉडी में फ्लो बहुत सही होगा, और जब फ्लो सही होगा आपकी बॉडी में, वो स्रावित सही ढंग से होगा आपकी बॉडी में, तो आपको बहुत ही लाभकारी होगा। आप जानते हैं कि आपकी त्वचा पे खुद ब खुद निखार आ जाएगा, क्योंकि हमारी पूरी बॉडी का सिस्टम ही ब्लड पर डिपेंडेड है दोस्तों। ब्लड जो सर्कुलेट होता है उस पर डिपेंडेड है दोस्तों। तो हमें खासा लाभ देता है और हमारी स्किन को चमकता दमकता और खूबसूरत बनाता है ये गुड़। अगर आप बहुत ज़्यादा थकान महसूस करते हैं या कमज़ोरी महसूस करते हैं तब भी गुड़ आपकी हेल्प करता है, क्योंकि यह आपके शरीर की एनर्जी के लेवल को बढ़ा देता है और आपको थकान महसूस नहीं होने देता है। पेट में गैस, जी हाँ, अगर आपके पेट में गैस बनता है तो आपको दूध में दूध में अक्सर लोग आज के डेट में चीनी डालकर पीते हैं, पर अगर आपके मान लेते हैं हम कि दूध में गुड़ मिलाते हैं आप, तो शायद कलर तो आपको ना पसंद आता है तो बहुत अच्छा ना लगे, लेकिन ये आपके पेट के लिए और आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है। तो चीनी की जगह आप गुड़ का सेवन अगर करते हैं तो आपके पेट में गैस नहीं बनेगी दोस्तों। कान के दर्द में, जी हाँ, कान में दर्द होने पर भी गुड़ बहुत ही फायदेमंद है। गुड़ को घी के साथ मिलाकर खाने से कान में होने वाले दर्द की समस्या से निजात पाया जा सकता है। वैसे तो गुड़ को गर्म तासीर का माना जाता है, लेकिन इसे पानी के साथ घोल कर पीने से यह बॉडी को ठंडक प्रदान करता है और गर्मी को कंट्रोल करता है दोस्तों। इसके साथ साथ अगर आप गुड़ में कुछ चीज़ों की मात्रा मिक्स कर लेते हैं, जैसे कि सौंठ, सतावर, गोरखमुंडी और थोड़ी सी हींग, तो ये आपकी सेक्स लाइफ के लिए बहुत ही बेहतरीन औषधि बन जाती है दोस्तों। ये आपके स्वप्न दोष को कंट्रोल करता है, आपकी यौन शक्ति को बढ़ाता है। तो इस प्रकार से देखा आपने कि एक गुड़ हमारे लिए कितना लाभकारी होता है। बस हमें उसको कभी किसी चीज़ में मिक्स करके यूज करना है तो कभी सिंगल यूज करना है। इसके हर तरह से यूज करने में एक अलग ही लाभ होता है। तो इस प्रकार से आज हमने गुड़ के फ़ायदे जाने दोस्तों। अगले बार एक और नया टॉपिक होगा हमारे साथ, जुड़े रहिए हमसे। धन्यवाद।